जी नमस्कार दोस्तों, Gyanalay में आपका स्वागत है और हम लोग तैयारी कर रहे हैं EMRS examination 2023 की। जैसा कि मैंने कहा था कि जो फाइव स्टेट्स हैं उनमें जो है चुनाव होने वाले हैं, जिसकी वजह से एग्ज़ाम डिले होगा। लेकिन बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था, ट्रोल किया था, यहाँ तक कि आपत्तिजनक भाषा का भी प्रयोग कमेंट बॉक्स में किया था कि आपको कुछ नहीं आता, आपने फर्जी न्यूज़ दी है, ऐसा कुछ नहीं होता, एग्जामिनेशन जो है अक्टूबर में होंगे, एग्जामिनेशन नवंबर के पहले वीक में होंगे। सारा का सारा आप लोग जो है जाके अपनी वेबसाइट खोलिए, EMRS की वेबसाइट चेक करिए, उस पर जो है एक बड़ी खबर है उनके लिए जो एग्ज़ाम फॉर्म भरने से चूक गए थे। ऐसा कोई नहीं था जो फॉर्म भरने से चूक गया था, बस ये एक है EMRS को लोगों को उलझाए रखने का कि एग्जामिनेशन हम डिले इसलिए कर रहे हैं कि लोगों को अवसर मिल जाए। कौन नहीं था भाई, एक बार फॉर्म का जो है तारीख दिया गया, उसके बाद फिर एक्सटेंड किया गया डेट कि जो है जो छूट गए हैं वो फिर से फॉर्म भर लें। अब क्या हुआ कि करेक्शन विंडो विंडो सब कुछ समाप्त कर दिया गया है और अब क्या किया गया है कि अब 19 अक्टूबर तक जिसको भी फॉर्म भरना है, ये जो छूट गए हैं टिल जो है 19 अक्टूबर तक फॉर्म फिर से भर भर सकते हैं। Principal, TGT, PGT, hostel warden, non teaching सबके भर सकते हैं। तो ये जो फॉर्म भरने का एक्सटेंड किया गया है, क्यों किया गया, जो मैंने पहले वाला वीडियो बनाया था वो सब इसी पे था। एक बार आप लोग छोटा सा जल्दी जल्दी देख लीजिए कि पांच राज्यों में चुनाव थे, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मिजोरम, तेलंगाना, इन पांच स्टेट्स में चुनाव है। मैंने बताया था कि यहाँ पे तेलंगाना और सारे जो जहाँ पे चुनाव हो वहाँ पे कितने EMRS हैं और इनके एग्जामिनेशन सेंटर क्या हैं। जैसे छत्तीसगढ़ का रायपुर हो गया, इसी प्रकार आप आ जाइए मध्य प्रदेश में भोपाल सेंटर बनाया गया है, राजस्थान में जयपुर सेंटर बनाया गया है और त्रिपुरा एक और है, त्रिपुरा में जो है अगरतला में बनाया गया। तो ये फाइव स्टेट्स हैं जहाँ पे नवंबर में चुनाव होंगे और तीन दिसंबर को इनकी तीन दिसंबर को इनका जो है गणना होगा, काउंटिंग होगी, मतगणना होगा। लोग कह रहे थे कि नहीं साहब, चुनाव बहुत जल्दी EMRS करवा देगा, बहुत सारी चीज़ें सबने कहा, सबने सब कुछ कहा। EMRS अब हमने कहा था कि भाई चुनाव कराना पहली प्राथमिकता होती है गवर्नमेंट की, सबकी होती है। अब चुनाव के डेट आ गए हैं, आचार संहिता लग गई है, ECI ने घोषणा कर दी है, तो ऐसी कोई चीज़ नहीं होती है जो चुनाव में बाधा उत्पन्न करे या किसी प्रकार से कोई ऐसी चीज़ घटना हो। चुनाव कराना एक आसान काम नहीं है। इन पांच स्टेट्स में जो चुनाव होने वाले हैं ऐसा आसान काम नहीं है। सारी जगह पे इलेक्शन होंगे, रैली होगी, सब कुछ होगा, उसमें सेंटर खरीदना, सेंटर लेना और लगाना और सबको जो है बच्चों को बुलाना, या फिर इन पांच राज्यों को छोड़ दें कि भाई तुम बाद में एग्ज़ाम देना, तो इनके लिए अलग से पेपर बनाना पड़ता। इनको अदर स्टेट्स में भेज देते, ठीक है, इनको पड़ोसी में भेज देते, राजस्थान में एमपी में चुनाव हो तो यूपी में इनका सेंटर दे देते, दिल्ली में दे देते। लेकिन भाई ये बाद में फिर खड़े हो जाते कि हमको इतना दूर क्यों भेजा, बाकी लोगों को क्यों नहीं, सबको पास मिल गया। फिर वो एंड चलता रहता, लड़ाई चलती रहती। एक तो जो केस चल ही रहा है जिसकी सत्रह अक्टूबर को जो है सुनवाई होने वाली है।
तो वो तो चल रहा है। अब आप लोग मान सकते हैं कि 19 अक्टूबर तक तो एक्सटेंड कर दिया गया है, फॉर्म फिर से भर सकते हैं। जिन्होंने फॉर्म जिनका छूट गया, जो फॉर्म नहीं भर पाए हैं EMRS के किसी भी पोस्ट के लिए, वो 19 अक्टूबर तक फॉर्म भर सकते हैं, आसानी से भर सकते हैं। विंडो खुल गई है, ओपन हो गई है EMRS की वेबसाइट पे। अब इसके बाद जब आप फॉर्म भरोगे उसके बाद फिर करेक्शन विंडो खुलेगी, फिर एडमिट कार्ड की डेट आएगी, फिर जाके एग्जामिनेशन होंगे। अब आप अपना अंदाज़ा लगाइए, जो लोग कह रहे थे कि नहीं साहब अक्टूबर में ही चुनाव होंगे, आपको कुछ नहीं पता, आप फर्जी सूचना दे रहे हैं, आप लोगों को गुमराह कर रहे हैं, वो अपना जो है आत्ममंथन करेंगे और फिर बाद में देखेंगे कि भाई कब अब होने वाले हैं, कब EMRS की परीक्षा कब होगी। चलिए होप हम लोग उनके लिए अच्छी है जिनको ये छूट गया था, जो फॉर्म नहीं भर पाए थे, उनको एक और मौका मिल रहा है कि 19 अक्टूबर तक वो फॉर्म भर दें। लेकिन मुझे नहीं लगता कि कोई जो ऐसा था जो फॉर्म भरने से चूक गया हो, क्योंकि एक बार फॉर्म भरने का टाइम दिया गया, उसके बाद फिर थोड़ा सा टाइम एक्सटेंड किया गया और अब फिर अचानक से 19 अक्टूबर तक फॉर्म फॉर्म भरने का एक्सटेंड कर दिया गया। इसका क्या मतलब है? कुछ नहीं, बस खाली उलझाए रखने का एक तरीका कि भाई ठीक है सब लोग व्यस्त रहोगे, देख लेना, इनसे पूछ लेना कि भाई जो ये फॉर्म भरने के कितने लोग दोबारा फॉर्म भरे, कि कितने लोग छूट गए, तो आप इसको पता करिएगा। बहुत कम लोग मिलेंगे जिन्होंने फॉर्म भरने से चूक गए हों। अब जिनको बहुत जानकारी ही नहीं रही होगी वही चूके होंगे, और कोई ऐसा नहीं था जो फॉर्म भरने से चूका हो। तो फिलहाल 19 अक्टूबर तक जो भी फिर से फॉर्म भरना चाहते हैं, जिनके फॉर्म भरने से छूट गया था, 19 अक्टूबर तक फॉर्म भर सकते हैं EMRS के सभी पोस्ट के लिए। चलिए उम्मीद करते हैं एग्जामिनेशन जल्दी हो, जैसा कि आप कुछ लोगों की जो है मंशा थी कि एग्जामिनेशन बहुत जल्दी हो जाए। <laughs> ठीक है, पहली चीज़ तो यह भैया तैयारी ढंग से कर लो। ऑल इंडिया लेवल का एग्जामिनेशन है, इसको हल्के में मत लेना कि जो है ये कोई छोटा मोटा एग्जामिनेशन है। बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स इसमें है, लाखों की संख्या में फॉर्म भरे गए हैं। ऑल ओवर से आपको कंपटीशन करना है, किसी स्टेट का या किसी छोटे एरिया का ये नहीं है, ऑल ओवर इंडिया का कंपटीशन है। तो एक एक से महारथी आपको मिलेंगे, तो ढंग से पढ़ाई कर लीजिएगा, पूरे सिलेबस को 100% सिलेबस को कवर कर लीजिएगा, पूरी की प्रैक्टिस करनी है, पूरे का रिवीजन करना है। इसी के साथ आज का वीडियो ही समाप्त होता है। अगर आप लोगों को हमारे जो है इन्फॉर्मेशन सही लगते हो, अगर हम सही चीज़ आप लोगों को कन्वे कर पाते हो, तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।